दोस्तों नमस्कार मैं परवन शर्म मोटिवेशन स्पीकर आज हम बात करने वारे हैं आपके पोटेंशल के बारे में आपके अंदर कुछ ना कुछ तो पोटेंशल होगा उस पोटेंशल को पहचाने हैं हुनर को पहचाने हैं अगर आप अपने हुनर के साथ काम करेंगे तो जिवन में आप सफल होंगे आपने देखा हुगा जो लोग सफल होते हैं वो अपने हुनर को पहचानते हैं वो ढूंडते हैं कि उनके अंदर हुनर क्या है एक सवाल आप से कि आपके अंदर हुनर क्या है अपने हुनर को पहचानते हैं जो आप बने हैं जो आप अभी काम कर हैं कि आप वास्ता में वही काम करना चाते थे या वही बनना चाते थे जो आज बने हुए हैं अगर नहीं है तो इस वीडियो को अंतक जूर देखे आपके अंदर बहुत सारा बदलाव आएगा आप देखना चाते हैं कामयाब आदमी हर कोई होना चाहता है हर कोई आत्मी कामियाब होना चाहता है हर कोई आध मिसपलता होना नहीं। अच्क्त अधैस कामियाब आद्मी होने के लिए अपने हुनर को पैचानना उसको धार देना जुरूरी है और deals More I need a तो तो हार जाएगा वह पहले काट रहा है बोला चिंता मत करो करने दो वह दार देता रहा देता रहा ती तीक्षी कर दीती उसने टच करते ही पेड़ कटने शुरू हो गए तो आप भी अपने और देखेंगे लास्ट में सबसे जद्धो वह जिता जिसने अपनी कुलारी को दिया कामियाब आदि अपने हुणर को दियते हैं पहचानते हैं अपने काम को पहचानते हैं करते हैं विजुनरबंते हैं हम ऐमस १ोनी की लिडर्शिप के बारे में बात करते हैं एमस दोनी कौन है एमस दोनी जो है टिकट चेकर बन गये थे और यह आपके सामने है प्रैक्टिकल है यह उनकी फोटो अपनाने देखे टिकर चेकर एमस दोनी जब बने थे उनके अंदर पोटेंशल क्या था समाज ने सुसाइटी ने उनको बना दिया गवर्मेंट डिपलॉ लेकिन बन क्या गए वो बन गए टिकर चेकर तो अब आप देखे विजनर अब वो टिकर चेकिंग करते करते अपने पार्ट टाइम समय को अपने हूनर के साथ अपने पोटेंशल के साथ चोड़ते गए धीरे धीरे अपने आपको उन्होंने डॉलपमेंट किया और साथ की को नहीं छोड़ा अपने काम को नहीं छोड़ा काम के साथ उन्होंने अपने सपने को पकड़ा रखा और इसी वाज़ाय से एमस दोनी जो है साथ जुलाई कि भी ये रस्ता जो है सफलता की ओर लेके जाएगा और आज देखिए एमस दोनी पूरे वर्ड के अंदर फेमस है एक एक बच्चा एमस दोनी को जानता है जीवन आये तो इस प्रकार से सफलता जरूर होनी चाहिए जीवन में इस प्रकार की सफलता ही आपको आगे लेके चल आउनों फोकर्स करना विंट की पिंग करते हैं तो प्रम फोकस होता और कैप्टेंचिप कूल रहना यह सारे के सारे अंदर पोल्टेंशन थे उन्हों नहीं सी तरिकně से गया और उन्हों को लगा belong कि की दॉपकरी मेरे लिए कामियाबी नहीं है मेरे लिए मेरी इंडियन टीम की में जाना मेरे लिए कामियभी का रस्ता है हाड़ वर करते हुए उन्होंने अपना सपना नहीं छोड़ा संगर्ज किया और अपने सपने की तरफ आगे बढ़े और यह ट्रॉफियां एमस धोनी ने इतनी सारी ट्रॉफियां उन्होंने लिए हैं वर्ल्ड के फेमस कैप्टन में गिना जाता है अब मेंदर स्विंग धोनी 15 अगस 2020 को रिटायर हो जाते हैं तो धोनी की अर्निंग जो है गूगल पर सर्च करते हैं तो वहां देखते हैं चार से च्छे क्रोड रुपया पर डे की अर्निग है मेंदर सिंग धोनी की पर डे की अर्निंग चार से च्छे क्रोड रुपया डेली की अर्निग है डिटायर्मन के बाद आप अंदाजा लग ये अगर आप सोचते हैं अगर धोनी अपने होनल के साथ काम ना करते तो वो दोजार 49 मिर्टैर होते और उन्हें मिलते क्या कुछ लाख रुपिया क्या उनकी पहचान होती नहीं होती क्या थे वो एक अच्छी नोकरी करकर के वो एक अच्छे घर में छोटे से घर में जो सेटल ना होते तो आप सोचिए सर ये एक बहतर आपके लिए अगर आप जिंदगी में कामियाब होना चाहते हैं तो MS-Doni की तरह आपको भी जिंदगी में अपने आपको कामियाब करना है और अपने सपने को